ये धारावाहिक किसी प्रकार की एतिहासिकता का दावा नहीं करता ततकालीन प्रस्थितियों को दर्शाने के लिए आवश्यक और उचित नाठकिये रुपांतर किये गए हैं इतिहासिक रूप से जोधाबाई के स्थान पर हरकाबाई हीर कुमर जैसे नाम इतिहास में जाना नहीं है आईये तश्रीफ रखिए हम आपसे कोई जरूरी गुफ्तगू करना चाहते हैं आईये कहिए क्या आपके दिल में जलाल को लेके कोई जजबात है नहीं हम आपका प्रश्न नहीं समझ Major हम सीदे सीदे आपसे पूछते है अब जब सब जान चुके हैं कि आप जलाल के बच्चे की मान नहीं बनने वाली हैं तो क्या आपको इस बात का अफसोस है कि आप जलाल के बच्चे को जर्म नहीं देने जा रही हैं हमने जलाल की आसू भरी आखे देखी और आपकी भी आखे देखी जो जलाल को एक टक देखे जा रही थी जिनमें जलाल के दर्द के लिए दर्द उम्रा हुआ था कहीं इतने दिनों के साथ के वज़र से आखको जलाल से महबबत तो नहीं हो रही है कहीं आपको उस रात का अफसोस तो नहीं हो रहा कि उस रात जलाल ने आपको छुआ क्यों नहीं एक साथ आपके मन में बहुत सारे प्रश्ण उमट गए हैं रुकया बेगम सच कहें, तो हमें बहुत प्रसंता है कि शैंशा ने अपना वचन निभाया और हमारा मान रखा हाँ, भरी सभा में उन्हें इतना भावुग देखकर हमें भी दुख हुआ और ये भी सच्छे की कदाजित अब हमें उनसे गिरिणा नहीं है क्योंकि उन्होंने अपना कर्तब भी निभाया हमें कलंकी थोने से बचाया और भरी सभा में हमारा मान रखा और इसके लिए हम उनके आभार ही है फरन्तो हमारे आभार को प्रेम समझने के आप बहुत बड़ी भूल कर रही है रुकया बेगम हमें तो इस बात की प्रसंता है कि आज भी वो हमारे निकट नहीं है बलकि आपके सबसे अधिक निकट है चलो अच्छा है हमें लगा था कि आपको जलाल से महबबत हो गई है हम जलाल के साथ किसी भी औरत को बरदाश्ट कर सकते हैं लेकिन ये परदाश्ट नहीं कर सकते कि हमारे अलावा जलाल किसी और से महबबत करें प्रेम होना और पास में रहना दोनों बहुत बिन्नब आते हैं रुकया बेगम आपने हमसे इतने सारे प्रश्णी किया है अब एक प्रश्ण हम आपसे करते हैं बताएए कि क्या आप तच में शेहंशा से प्रेम करती है ये कैसा बेहुदा सवाल है प्रश्ण to प्रश्णी होता है उतर दीजिये ना बताएए आप शेहंशा से प्रेम करती है इसलिए तो हम उनकी बेगम है और हमेशा बने रहेंगे यह हमारे प्रश्ण का उत्तर नहीं है आप हमें इस बात का उत्तर दीजे कि क्या आप सच में शेहनशा से प्रेम करती है वो हमारे बच्पन के दोस्त है नहीं, यह प्रश्ण ना तो हम एक बेगम से पूछ रहे ना ही शेहनशा की बच्पन की दोस्त से ये प्रश्ण हम एक स्थ्री से पूछ रहें क्या आप सच में शेहशा से प्रेम करती है तब भी जब वो शेहशा ना रहे या तब भी जब आप उनकी मित्र ना रहे या फिर आप उनकी बेगम ना रहे क्या तब भी आप उनसे उतना ही प्रेम करेंगी क्या तब भी उनकी प्रसंता में आप प्रसंद होंगी? बस! बहुत बोल चुकी आप जो धबेगा अब बस हुआ हम जलाल को चाहते हैं कितना चाहते हैं, क्यों चाहते हैं और कब से चाहते हैं इन सब बातों की सफाई देने की हमें कोई जरूत नहीं है नहीं आपको और नहीं अपने आपको आप जा सकती हैं बुलाए भी आपी ने था और बाहर भी आपी पहेज रिए ठीके हम तो चले जाएंगे फ़र हम तो जाते जाते हम आपको एक बात अविश्य कहना चाहेंगे चाहने और पाने में बहुत बड़ा अंतर होता है रुकया बेगम बेशक उतना ही फर्क जितना जलाल और आपके रिष्टे में हैं आप हमारी छूड़िये हम तो पहले से उनसे दूर हैं परन तो आप तो उनकी बच्पन की मित्र हैं तब भी आप हमारे इस प्रश्ण का उत्तर नहीं दे पाई कि आप शेहन्शा से प्रेम करती हैं या नहीं आपको योद्पर अवश्च्च दीजेगा कि क्या वाके में शेहन्शा से प्रेम करती है या शेहन्शा की बेगम बनी रहने से कि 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 अ वजीरे आलिया महामंगा ने तुम्हें काम करने के लिए बुलाया है, खेलने के लिए नहीं, चलो. पर अम्मी, यह सब लोग बहुत अच्छे, कोई नहीं डाटका यहाँ. तो उस वक्त का इंतिजार किया जाएं, जब तुम्हें कोई डाटे या सजा सुनाएं, चलो, चल कर काम करें. रने दो इसे. यह कोई उमर है काम करने की, यह इसकी खेलने की उमर है, खेलने दो इसे. जू हुकुम हुजूर, थोड़ी दिर में वावर्ची खाने में आ जाना. आप लोग भी जाएं और कुछ काम कीजिए. क्या बात? ना गले में कोई हार, ना कलाईयों पे कंगन या चूडिया? हुजूर, हम बान दिया है. हमारे पास ऐसे जिवर कहां होते हैं? एक काम करो. हमारे साथ हमारे होज़रे में चलो. जरूरी काम. क्या देख रही हो बती? कितना निरलज है ये आदम खान जोधा. चोटी सी बालिका पर भी को द्रिश्टी है इसकी. ये क्या कह रही हो तुम? हो सकता है ऐसा कुछ नहों? नहीं जोधा. आदम की द्रिश्टी और सोच दोनों का हमें अनुभव है. बालिका हो ये युवती. इसके लिए किवल उपभूग की वस्तु है. अतना ख्रानित है ये. वो देखो. वो बालिका उसकी पीछे पीछे जा रही है. अभी उसकी मा को इसने ये कह कर भेजा. कि बच्ची है उसे खेलने दो. और अपनों खुद उसे लेकर क्यों जा रहा है? क्या वाद है खाने खाना? आपने अब तक अपनी पतंगों नहीं उड़ाया? लगता है शेंचा आज जम से नहीं उड़ पाएगी. हवा साथ नहीं दे रही है. पतंग उड़ाने का मसा तभी है खाने खाना, जब हवा साथ ना दे. अब समझ में आया कि शेंचा इतने बड़े सामराजी की बाग दूर को कैसे समालते हैं? जो पतंग की दूर इतने अच्छे से समाले, वो हर दूर को समालना जानता होगा ना? ये लिजे रही है. रहीम समभाल के पतंग नीचे गिर जाएगी. अब आगे से ध्यान रखना, तोर भले हाथ में हो, पर अकर ज़रा सा पे ध्यान भटका, तो पतंग कटकर नीचे गिर सकती है, समझे? बहुत खूब जोधा बेकम. अब आका मज़ाज अच्छे से समझती हैं? हमने सुना है कि आप परिंदों को उतना ही चाहती है. परिंदों को छोड़ का हमारे पास आने का सबब क्या होगा? या फिर आप हमें उनसे ज़्यादा चाहने लगी है, या फिर आपको हमसे कोई बात करनी है, जो आपको हमारे पास आने का बाहन न ढूनना पड़ा. आपके दोनों ही अनुमान ठीक नहीं है. और वैसे भी, बेगम हैं आपकी, आपसे बात करने के लिए हमें बाहना ढूनने की क्या विशक्ता है? कहिए क्या कहना चाहती हैं आप. हम आपसे कहना चाहते हैं की बक्षी बानू. बस जो धावेकम, बक्षी बानू आपके साथ साथ हमारी भी कुनेगान है. बता और शेंशा हमने आपको इसे सदा देना का हुकम दिया और बता और भाईचा हमने खुद भी इसे सदा दी इनसाफ के साथ साथ ये मामला भी खतम होके आप खुता के लिए अब हमेरे सख्मों पे नमक छड़कना बंद करती चे शेंशा हम तो बस इतना कहना चाह रहे हैं कि जो था वेकम हमने कहा आना कि इस मामले पे कोई बात नहीं करेंगे और आप भी बख्षिबानों के बारे में सोचना बंद करती चे चोटिया में फिर से पतंग निच्चे जा रही है आए अल्ला क्या उसने दिया है हमें कोई भी जेवर डालो चर्च के बाहर राता है चाविदा बस करो इतना भी मत निहारो खुद को नजर लगाओगी क्या आए अल्ला आदाब आदाब हाँ बोलो क्या काम था सुबेदार हुजूर्ण ने मुझे यहां बुलाया है अच्छा अच्छा सुनो एक बात बताओ कि हम कैसे लग रहे हैं जी बेहत खुबसूरत वो तो हम जानते हैं अगर हमारे शोहर का भी रंग हमारे जैसा साफ होता ना तो क्या बात थी अपनी अम्मी जान पे गए है ना वो तो उनका रंग भी थोड़ा सावला है पर अब क्या करें? महबबत में तो ऐसे ही होता है कर बैठे उनसे ये लो आगे हमारे सुवड़ार साहब ये लो तुम्हारे लिए जी मैं ले लो ले लो बेटा इतनी महबबत से जो दे रहे हैं शुक्रिया आप दोनों बहुत नेक हो जब जी चाहे चाली आना और तकलीफ हो तो बोल देना अग आदाग ये बांदी कुछ अच्छी खासी उमर की है नहीं है गौर से देखिये जरा कमसिम ही तो है अब ये बात को छोड़ोगी ठीक है छोड़ देते हैं आपके बारे में बात कर सकते हैं क्या कि आप कितने अच्छे हैं इसलिए जब आपने हमारा हार उस बांदी को दिया तो हमने कुछ नहीं कहा आपकी रहम दिली से तो हमारी आखे ही भर आई खुदा आपके जैसा शोहर हर किसी को दे एक कमसिम लड़की के लिए आपके दिल में कितनी हम दर्दी है हम सब को याद दिला दे कि कुछ दिनों में जलाल की सालगिरा है महल में बहुत गम बरस चुका है हम चाहते हैं कि इस सालगिरा का जशन ऐसा हो कि उसकी खुशी में सारे गम छुप जाएं पहले रुकया बेगम का बच्चा गिरा फिस जोधा बेगम को जरिया बना कर जलाल की उमीद तोड़ी गए अब हमारी कोशिश रहेगी कि जलाल बीती हुई बुरी यादों को दफन करके आने वाले कल की खुशाल रोश्णी को महसूस करें मलिका आजम से हम इत्वाक रखते हैं आप बेफिक्रे रही तयारी में कोई कमी नहीं छोड़ी जाएगी लुकईया बेगम हम उमीद करते हैं कि हर साल की तरह इस साल भी आप जलाल के लिए कुछ खास, कुछ नया करेंगी आप फिक्र मत कीजे, हम कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और हाँ, आप लोग सब भी हमेशा की तरह शेहनशा कुण का मन पसंद तौफा ही दीजिएगा बेशक, सब कुछ हर साल की तरह ही होगा सिवा एक चीज के इस साल बक्षी बानोस जैशन में शामिल नहीं हो लेकिन भावी जान मालिका आजम बजा परमाती यह जशन हम शेहनशा की खुशी के लिए कर रहा है जिए बक्षी बानों की वह मौचूदी शेहनशा को परेशान कर सकती है और जितना हम जलाल को जानते ह् वो भी बक्षी बानों को वहां पसंद नहीं करेंगे लेकिन अम्मेजान शाहिन्षा ने तो बक्षी बानों की सजा माफ की है नहीं सलीमा बेगम बक्षी बानों माफी के लायक नहीं है हमने जैसा कहा है वैसा ही होगा हमारे हुक्म की तामील हो अमी जान अमी जान अमी जान अमी जान आज हम बेहत खुश है और हम बिलकुल खुश नहीं है जावीदा आप भी हो जाएंगी जब आप हमारी ख़बर सुनेंगी आस्मा से सोना बरस रहा है उससे भी बहतर अमी जान आज हमने आपके बेटे का एक अलगी चहरा देखा बिलकुल नेक दिन आपको पता है उन्हें बच्चों से कितनी महबबत है है अल्ला कई उन्हें हमारी ही नजर न लग जाए कितनी महबबत से अस लड़की को देख रहे थे वो कौन सी लड़की तस्नीम वो बांधी की लड़की उस बिचारी का सुना गलात देखकर उनकी तो आखें ही नम हो गए और उन्होंने हमारा कीमती हार उसे दे डाला इतनी महबबत से देख रहे थे मानों से हासिल करना चाहते हो जामतलब जाविदा आदम क्या हासिल करना चाहते थे ओहो अमीजान हमारे लिए हासिल करना चाहते हो लगता है आदम साब को ये मेहसूस हो गया है कि अब हमें बच्चे की जरूरत है है अला हमारे शोहर हमारा कितना ख्याल रखते है तो लड़की दिखने में कैसे थी? हमारी तरह बेहुत खुब सूरत, बिल्कुल शबनम की तरह शफाक और आदाम उस लड़की को बड़े गौर से देख रहे थे महबबत से, जैसे कभी वो हमें देखा करते थे अब जरा हमें गौर से देखिये जाविदा और बटाईए कि हम आपको किन निगाओं से देख रहे हैं? हमें लगता है आपको हमारी बात बहुत पसंद नहीं आई शाबाज, जुन्दगे में पहली बार आपने समश्तारी के बात किये सची? अब जाई, अपना दिमाग सेवईयों में लगाई जी हाँ, आज हम बेहत प्यासे सेवईया बनाएंगे आज तो इतना खुशी का मोगा है, याला आज की सेवईया देखना जरा आखिर एक बांदी की इतनी जोटी उम्र की लड़की को हर तोफ़े में देने के पीछे आदेम का क्या मकसद हो सकता है एक बात पूछें आपसे पूछो आपके दुश्मनी किस से है, शेंशाह जलाल से या बेगम जोधा से शेंशाह और बेगम को अलग करके आपको गद्दी तो मिलने वाली नहीं थी ना ही कोई सियासती फाइदा दिखाई दे रहा था फिर आपने ऐसा क्यों किया ये तुम्हारे जानने की बात नहीं है क्योंकि ये सिर्फ हम जानते हैं कि हमसे क्या वाइदा किया गया था आमेर और इसकी राजकुमारी जोधा चुकताई खान को सही कहते हुए सुना था आमेर की राजकुमारी बेहद खुबसूरत है आमेर आपका हुआ? हो सकता है राजकुमारी जोधा भी आपकी मिलकियत हो जाए सुना है खुबसूरत होने के साथ-साथ बहुत तेज दिमाग भी है जोधा नाम में ही कुछ बात है क्या कहा तुमने? जोधा की मंगनीतिया हो गई? किस से? भानपूर के राजा सुर्यभान सिंग से सुर्यभान और मौका मिलते ही हमने सुर्यभान का सरकलम कर दिया और उसके तीनों भाईयों को कैद में रखा और जोधा को अपनी बेगम बनाने का खौब देखने लगे जोधा सिर्फ हमारी ही बेगम बन सकती थी ख़बर पक्की है शेहनशा जोधा से निकाह करने वाले हैं जलाल ऐसा कैसे कर सकता है मगर जलाल ने खुद जोधा से शारी कर ली और हमें उसकी पेवा बेहन बक्षी पानों से निकाह करना पड़ा ये बात हमारे सीने में हमेशा चुपती रही और आमेर से आने के बाद हमें मौका मिला एक हकीम से पता चला कि ये दवा इंसान को ठीक भी कर सकती है और बीमार भी हमने अपना दाव केल दिया हम कामियाब होने ही वाले थे जलाल और जोधा के जीच की दरार दिवार बनने वाली थी मगर मगर हमारी पूरी तरकीब उल्टी पड़ गई हमें वहां से भागना पड़ा अब हमारे पास ना तो जोधा है और ना ही मोगल सूपेदारी तो क्या अब आप आगरा वापिस में लोटेंगे ये तो वक्ती पताएगा